हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं Tata POWER के बारे में और भी बहुत सारे ऐसे स्टॉक्स हैं जिनके बारे में दोस्तों इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल के आई है। तो शुरू करते हैं दोस्तों Tata POWER से, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को जरूर सबसे पहले सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो दोस्तों Tata POWER आज 337 पे क्लोजिंग देता है, ऑलमोस्ट छः रुपये बीस पैसे की हमने तेज़ी देखी, one point eight seven percent stock चला है। आज स्टॉक ने डेफिनेटली अपना फिर से हाई मार लिया है 340.50 का जो आज का दिन का हाई था, और स्टॉक का ये हाई भी आपको लगता हुआ देखने को मिल गया है। लेकिन अच्छी बात क्या है दोस्तों, Tata POWER जो चल नहीं रहा था पिछले एक महीने में बेहद शानदार रिटर्न्स इन्वेस्टर्स को डिलीवर करें। ये देखिए पेशेंस होता है, पेशेंस का खेल है Share Bazar. छः महीने में आपको 50% के रिटर्न अगर स्टॉक डिलीवर कर रहा है तो ये सिंपल सी बात है कि आप में कितना धैर्य यानी कितना पेशेंस है, आप वो पेशेंस रखेंगे तब जाके देखिए मार्केट आपको रिवॉर्ड देगा, जो हम कह सकते हैं Tata POWER में देखने को मिला। लेकिन एक और अच्छी खबर निकल कर आई है। तो दोस्तों खबर क्या है, Tata Power renewable energy limited यानी टी पी आर ई एल जो सब्सिडरी है Tata POWER की, उनके द्वारा एक एंटर किया गया है एग्रीमेंट, पावर डिलीवरी एग्रीमेंट यानी P D A with doctor Abhay Firod, Firodia group of companies Force Motors Limited and Jai Hind Industries Private Limited, making a significant move towards sustainable energy solutions for industrial use. जी हाँ, तो आप समझिए, देखिए आजकल जिस तरीके से रिन्यूएबल एनर्जी की कंपनी चल रही है और इसके अंदर दोस्तों Tata POWER जो रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड यानी जो टी पी आर ई एल है, जिस तरीके से दोस्तों लगातार कंपनी को ऑर्डर्स मिल रहे हैं, लगातार कंपनी लगातार जो डील्स कर रही है, ये नो डाउट एक बहुत ही पॉजिटिव पॉइंट है क्योंकि कंपनी का लगातार दोस्तों इस तरीके के हम कह सकते हैं एग्रीमेंट्स आ रहे हैं। और ये जो एग्रीमेंट है ये बता, बताया जा रहा है कि 25 साल का एग्रीमेंट है ये जो आपको देखने को मिलेगा। Group captive solar plant in Maharashtra with a capacity of 13.2 megawatt AC will supply green power to Force Motors और जया हिंद इंडस्ट्रीज प्राइवेट लिमिटेड के साथ। और इससे दोस्तों एक्सपेक्टेड है कि ऑलमोस्ट 29.04 M Us of power annually generate होगा और कार्बन एमिशन ऑलमोस्ट दोस्तों 21,200 मीट्रिक टन आपको रिड्यूस यानी ख़त्म या फिर कम होता हुआ नजर आएगा। तो ये बेहद शानदार खबर है जिसका आज आपको कंपनी के द्वारा अनाउंसमेंट किया गया और ज़रूर दोस्तों लगातार Tata POWER फोकस में इस खबरों के कारण आ ही रहा है। अगली दोस्तों खबरें Reliance इंडस्ट्रीज़ पे। वैसे तो आज अगर आप देखा जाए Reliance तो कुछ खास तो नहीं किया, लेकिन ज़रूर मूव जो है वो हमको देखने को मिला और स्टॉक अपने दिन के हाइस के करीबन जाकर बंद हुआ। भले ही देखिए स्टॉक में आ, ये दो हज़ार चार सौ रुपये का शेयर है, लेकिन आज दिन के दौरान अगर आप मूव देखेंगे तो कितनी छोटी रेंज है, 2406 से लगाकर 2438, बस इतनी छोटी रेंज के अंदर स्टॉक ने आज मूवमेंट दिया है। लेकिन खबर क्या है, खबर दोस्तों ये है कि डिज्नी और Reliance बहुत जल्द ही यहाँ पर इंडिया मीडिया ऑपरेशंस के मर्जर का अनाउंसमेंट कर सकते हैं। ये खबर ज़रूर कल निकल कर आ गई थी, लेकिन अभी और भी बहुत ज़्यादा इसके ऊपर अपडेट्स निकल के आ रहे हैं। बात मनाया, बिल्कुल बताया जा रहा है कि ऑलमोस्ट ये लंदन के अंदर मिलेंगे कंपनी और हो सकता है कि वहाँ पे डील जो है वो अनाउंस कर दिया जाए। अब दोस्तों आपको बताइए Reliance भी आ, जो है लगातार अब मीडिया इंडस्ट्री के अंदर लगातार अलग अलग पोजीशन का कर रहा है और लगातार मर्जर्स कर रहा है। अभी आपको पता है टीवी एटीन, नेटवर्क एटीन, इसका मर्जर हुआ। उसके बाद दोस्तों अब यहाँ पर जो Reliance की एक कंपनी अभी स्पोर्ट्स एटीन, राइट, तो इनके द्वारा आईपीएल के डिजिटल मीडिया राइट्स इनके पास है। इंडिया की जो भी इंडिया क्रिकेट में जो भी देखिए सीरीज़ होती है वो स्पोर्ट्स एटीन पे आजकल दिखती है। तो आई थिंक जिस तरीके से दोस्तों मीडिया इंडस्ट्री के अंदर जो पहले दो एस्टेब्लिश प्लेयर थे स्टार और सोनी, स्टार को ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं यहाँ पर वाइप आउट कर दिया गया है। और हो सकता है कि दोस्तों स्टार मतलब वही डिज्नी, हो सकता है कि इनके द्वारा पार्टनरशिप की जाए। पहले तो ऐसी भी खबर निकल के आ रही थी, लेकिन अभी दोस्तों एग्जैक्ट जो खबर है वो यही है, Reliance Industries, India's most valuable company and Walt Disney Company are finalizing deal details of non-binding term sheet to merge their Indian uh, media operations. ये दोस्तों खबर निकल कर आ रही है। सो आई थिंक देखना ये होगा कि यहाँ पर कितना और चेंज होता है, because Reliance की जो वायाकॉम 18 है वो हो सकता है कि मर्जर आपको करते हुए देखने को मिले डिज्नी स्टार इंडिया के साथ। ये एक शेयर स्वैप डील आपको देखने को मिलेगी। तो देखते हैं होता क्या है, बट ज़रूर ये अपने आप में बहुत इंटरेस्टिंग है जो आपको Reliance के अंदर देखने को मिल रहा है। अगली खबर दोस्तों Adani Ports पर है। Adani Ports में आज हम कह सकते हैं वन जीरो सेवन फोर पे क्लोजिंग देखने को मिली, तीन परसेंट की तेजी आई। लेकिन तेजी का कारण क्या है, क्योंकि एक अचानक से अपने सडन मूव हम कह सकते हैं Adani Ports के अंदर देखा है। तो मेरे हिसाब से दोस्तों जो रीज़न है वो ये हो सकता है कि Adani Ports 600 मिलियन डॉलर आपको रेस करते हुए देखने को मिलेगी वाया नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स। देखिए कोई भी कंपनी पैसा कब रेस करती है आपको समझना पड़ेगा, जब उसको या तो एक्सपांशन करना हो या अपने डेट को, डेट इन द सेंस कि हाँ रिड्यूस करने के बारे में कंपनी सोच रही हो, तो ये सब कुछ कंपनी करती है। लेकिन ज़रूर कंपनी ऑलमोस्ट 50 बिलियन रुपीज़ या फिर 600 मिलियन डॉलर के आसपास हम कह सकते हैं पैसा रेस करती हुई देखने को मिलेगी बाय इशूइंग एनसीडीज यानी नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स, और करीबन 2.5 billion rupees through non cumulative redeemable preference shares. इस तरीके से दोस्तों कंपनी बेसिकली पैसा रेस कर सकती है। कंपनी ने ये कहा है कि ये जो मेजोरिटी ऑफ द फंड है ये रीफाइनेंसिंग करेंगे इसके एग्जिस्टिंग डेट को। डेफिनेटली जैसा आपको बताया कि कंपनी अपने कर्जे को कम करने के ऊपर फोकस करने वाली है और देखते हैं बाकी के पैसों से कंपनी क्या करती है। लेकिन ज़रूर देखिए Adani Ports के बारे में आपको पहले पहले भी बताया कि एक ऐसी कंपनी अडानी ग्रुप की जिसमें सबसे ज़्यादा अगर किसी में कॉन्फिडेंस आता है तो वो Adani Ports है। अगेन कोई रिकमेंडेशन नहीं है बाय सेल की, बट ज़रूर कंपनी के ऊपर आप नज़र रख सकते हैं। अगले दोस्तों बात करते हैं Tata Technologies पे। वैसे तो आज अगर हम देखा जाए तो अच्छा मूव देखने को मिला, 1250 के आसपास स्टॉक जाकर बंद हुआ है। ज़रूर शुरुआत में ऐसा लग रहा था कि आज स्टॉक तेरह सौ रुपये के जोन में एंटर कर जाएगा, लेकिन 1284 का आज का हाई था और 1284 के बाद स्टॉक में आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली और कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट हाई से स्टॉक में आपको एक फॉल ही देखने को मिला है। बट स्टिल ठीक है, अच्छी बात है यही है कि 1250 के आसपास स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। लेकिन इंपॉर्टेंट खबर खबरें निकल कर आ रही है दोस्तों Tata Technologies के ऊपर।
वो खबर दोस्तों ये है कि Tata Technologies जल्द ही AMFI mid cap category के अंदर यहाँ पर एंटर कर सकता है। एएमएफआई यानी दोस्तों म्यूचुअल फंड्स इसके अंदर अपनी स्टेक जो है वो बेसिकली आपको इंक्रीज करते हुए देखने को मिल सकते हैं एंड जो मिड कैप कैटेगरी है उसके अंदर दोस्तों ज्वाइन हो सकता है, ये इस तरह की खबर निकल कर आ रही है। तो देखिए एक सेमी जो एएमएफआई की एक सेमी एनुअल कैटेगराइजेशन होती है मिड कैप स्टॉक्स की, जिसमें ये एंट्री ले सकता है, इस तरीके की खबर निकल कर आ रही है। और हम कह सकते हैं कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कंपनीज है जो यहाँ पर रैली कर रही है, जो स्मॉल कैप है, जिसमें Suzlon energy, Mazagon dock, almost Kalyan jewellers, Ajanta pharma, ये सब दोस्तों कंपनीज है जो एएमएफआई की सेमी एनुअल कैटेगरी के अंदर आ जाएंगे। अब होगा क्या दोस्तों, इसके कारण मिड कैप कैटेगरी के अंदर आ जाएंगे तो बहुत सारे दोस्तों आपको पता है म्यूचुअल फंड्स के मिड कैप मतलब मिड कैप होते हैं, स्मॉल कैप होते हैं, लार्ज कैप होते हैं। तो उसके अंदर जब मिड कैप की कैटेगरी में आ जाएगा तो माना ये जाता है कि उसके बाद दोस्तों जो म्यूचुअल फंड्स है वो अपनी स्टेक भी यहाँ पर बढ़ाते हुए देखने को मिले। अभी तक कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं है कि यहाँ पे कौन-कौन से स्टॉक्स आएंगे, बट ज़रूर दोस्तों नाम निकल कर आ रहे हैं। तो इसमें Tata Technologies और जेएसडब्ल्यू इंफ्रास्ट्रक्चर, ये दो ऐसी कंपनीज है जो एएमएफआई की मिड कैप लिस्ट में आ सकते हैं। तो फिर ये मिड कैप कैटेगरी में आएंगे और मिड कैप कैटेगरी के जब भी दोस्तों कोई म्यूचुअल फंड अपनी स्टेक इंक्रीज या फिर करता है या फिर रीबैलेंसिंग करता है तो नाम Tata Technologies का भी आपको देखने को मिल सकता है। तो ये ज़रूर एक इंटरेस्टिंग खबर है। अगला स्टॉक है दोस्तों प्रोटीन ई गवर्नमेंट, और क्या तेज़ी दिखा रहा है, मतलब no one can any time expect कि इस प्रकार की बड़ी तेज़ी ये स्टॉक दिखाएगा, लेकिन जिस तरीके से चल रहा है ये आई मीन फैबुलस, क्योंकि पिछले एक महीने में स्टॉक तीस परसेंट और जब से दोस्तों लिस्ट हुआ है तब से ऑलमोस्ट बाईस परसेंट के आसपास का रिटर्न। देखिए लिस्ट हुआ था ये ऑलमोस्ट पार के आसपास, मतलब पार पे मतलब जो वैल्यू थी उसी पे लिस्ट हुआ। I think nine hundred and eighty something था, अगर मैं गलत नहीं हूँ, लेकिन हाँ जो भी है, जिस दिन लिस्ट हुआ उस दिन भी अपर सर्किट लगाया, उसके बाद मतलब ट्रेडिंग नॉर्मल जब हुई और उसके बाद से लगातार इसने वन साइडेड मूव दिखाया है। कभी आपने कोई बहुत बड़ी गिरावट नहीं देखी इसके अंदर। तो आई थिंक एक बहुत बड़ी बात है प्रोटीन ई गवर्नमेंट को लेकर। एक खबर निकल कर आई है दोस्तों, जो ओ एन डी सी है, यानी कंपनी का नाम है ओपन नेटवर्क डिजिटल कॉमर्स, उसके अंदर दोस्तों कंपनी ने आज अपनी स्टेक बढ़ाई है। इस तरह की खबर निकल के आ रही है। ऑलमोस्ट दस करोड़ रुपए निवेश किए गए हैं कंपनी के द्वारा और इनको देखिए शेयर्स अलॉट किए गए हैं, अराउंड दस लाख शेयर्स अलॉट किए गए हैं और face value of rupees hundred each. Company ने बताया as on date the total equity investment of the company in O N D C stands at rupees twenty crore, जो ऑलमोस्ट दोस्तों four point two six percent of the paid up equity shares यहाँ पर, मतलब कंपनी के पास करीबन four point two six percent की हिस्सेदारी है ओ एन डी सी के अंदर। अब खबर तो देखिए यही निकल कर आई है, तो हम यही कह सकते हैं कि डेफिनेटली इस सीजन हो सकता है, बट मेजरली मैं मान के चलूँगा कि स्टॉक जो है वो आज बढ़ता हुआ देखने को मिला है। आई थिंक एक पूरा पैक बढ़ रहा है, ये जो लगातार कंपनीज है, एन एस डी एल हो गए, C sorry C D S L हो गया और ये हो गया, तो ये बढ़िया कर रहे हैं। एंड आई थिंक ये मुझे लगता है कि रीज़न है। बाकी हाँ ये ज़रूर है कि ओ एन डी सी के अंदर इन्होंने अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ाया है।
बाकी इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन भी थी, तो हो सकता है कि यहाँ पर कोई बड़े फंड के ने एंट्री ली हो, तो ये बहुत सारे कारण हो सकते हैं मेरे हिसाब से तेज़ी के। अगला स्टॉक है दोस्तों Nbcc. आज हम कह सकते हैं कि स्टॉक में कुछ खास मूव देखने को नहीं मिला है, लेकिन पिछले एक महीने में अगर बात करें अट्ठारह परसेंट, छः महीने में ऑलमोस्ट सौ परसेंट के रिटर्न, साल की शुरुआत से ninety seven, ninety eight percent के रिटर्न। और अभी तक दोस्तों स्टॉक देखा जाए तो एक री वापस से हम कह सकते हैं बाउंस हो रहा है, या फिर हम कह सकते हैं वापस एक रिकवरी सी देखने को मिल रही है, क्योंकि वो जो लोग जिन्होंने ऊपर के लेवल्स पे लिया है पता नहीं कब जाकर आएगा वो लेवल, लेकिन ज़रूर तेज़ी काफ़ी अच्छी देखने को मिली है और कल भी बढ़िया तेज़ी हो सकती है। रीज़न क्या है, कंपनी को ऑर्डर मिला है 1500 करोड़ का from NCDC for infra construction. जी हाँ दोस्तों, नेशनल कोऑपरेटिव डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन से इनको एक यहाँ पर ऑर्डर मिला है 1500 करोड़ का। ये जो ऑर्डर है ये मिला है under the ministry of cooperation in the uh, various states. This time period by which the order or contract is to be executed is yet to be decided. But overall ये है कि हाँ कंस्ट्रक्शन कंपनी के लिए, कंस्ट्रक्शन के लिए ऑर्डर मिला होगा जो भी है, 1500 करोड़ का ऑर्डर मिला है तो एक अच्छा खासा वैल्यू का ऑर्डर मिला है। तो लेट्स सी कल स्टॉक इस पर कैसा रिएक्शन देता है। अगला स्टॉक है दोस्तों कृतिका वायर्स। अब ये दोस्तों कंपनी ने बोनस का अनाउंसमेंट किया है और बोनस जो है वो है टू इस टू वन का, यानी आपको हर एक शेयर पे दो शेयर कंपनी बोनस के देने जा रही है। और जो डेट है वो रखी गई है दोस्तों एक्स डेट 19 दिसंबर। तो ये बात ध्यान रखिएगा, कृतिका वायर्स का जो बोनस है वो टू इस टू वन के रेशियो का है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। इंपॉर्टेंट जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी वो हमने कवर करी। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। Thank you friends for watching.